नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ डॉक्टर विजिन गुवंदा गुपता, नई दिल्ली इंडिया में एक पुरुष रोग विशिशग्ये और यूरालेजिस्ट, जो वेरिकोसील का प्रॉपर इलाज करने में महिर है, वेरिकोसील के है, कैसे होता है, क्यों होता है, उसका साइस कैसे परा चले, वेरिकोसील से क्या नुक्सान हो सकते है, वेरिकोसील का सही इलाज क्या है, वेरिकोसील की पट्टी, ड्रेसिंग, कैर कैसे गरे, वेरिकोसील में रेकरेंस ना हो, उसका कैसे ध्यान रखे, पर यह सब वीडियो लगलग है कई बर मरीजों को सारे वीडियो नहीं मिलते हैं सारे वीडियो नहीं देख पाता है तो आज के टॉपिक में मैंने सोचा है कि वेरिकोसील के जो भी मेरे पास लेके जाती है एक होता है वास जो बेसिकली स्पर्म को करी करती है और एक होता है लेमफैटिक्स जो बेसिकली पानी या फैट को करी करते हैं अगर जो वेरिकोसील की वेंस है वेरिकोसील की वेंस में सूजन आ जाए उनके वाल्व खराब हो जाए उस कारण से उनने नसों में गुच्छा बन जाए तो उसको वेरिकोसील बोलते हैं अब वेरिकोसील होता क्यों है वेरिकोसील होने के कई कारण होते है अभी तक clear नहीं है कितने mostly क्या है कि normally जो ये veins होती है इनमें valve होते है ये valve normally blood को carry करती है वापस heart की तरफ और ये कोशिश करते है कि जो blood एक बार चड़ गया उपर वापस नीचे ना उतरे अगर ये valve खराब हो जाए तो जो टेस्टिस के उपर जो veins है उसमें blood इकठा होना start हो जाता है और blood इकठा होने के कारण जो ये veins है इनमें सूजन आ जाती है अब ये valve क्यों खराब होते है कई कारण है एक हो सकता है congenital मतलब बचपने से valve खराब हो एक होता है कि जो ये veins है kidney में जाकी जुड़ती है तो हो सकता है कि kidney में इनकी जो joint है वो acute angle पर हो जिस कारण से pressure बढ़ने है कारण ये valve खराब होते हो चोथा है gravity gravity मतलब की जो बहुत लंबे मरीज है उनके अंदर हमेशे लटकन की वज़े से जो है valve खराब हो जाए पांचवा है estrogen estrogen मतलब की जो hormone होता है ladies hormone अगर बड़ी में बढ़ जाए तो उस कारण से valve खराब होते है छटा होता है अगर testis को proper support ना दिया जाए और बिना support के running exercise कर रहे है या बार-बार body के अंदर जो पेट में प्रेशर है उसको बढ़ा रहे है तो उस प्रेशर से valve खराब हो सकते हैं तो ये छे कारण तो है जिन पर बहुत studies है पर उसके लाब बहुत सारे कारण है जैसे एडियोपेथिक, antioxidant damage, predisposition to, varicocele, पैरों में जरह से खराब है तो इन सब कारण से varicocele जो है वह बहुत बन सकता है अब बना क्यों उसका treatment तो नहीं है पर अगर वरicocele हो गया तो उसका इलाज कब कभ या किस किस तिति में करना है या मुटे-मुटे शब्दों में कि varicocele आपके टेस्टिस में क्या-क्या नुकसान पहुचा सकता है varicocele basically कही दिसे नुकसान पहुचाता है normally अगर ये veins जो है normally टेस्टिस जो है metabolically active organ है उसमें हमशा sperm बन रहे है तो लाखों की मात्रा में कच्रा बनता है ये कच्रा ये veins लेके जाती है अगर varicocele की नस्व में गुच्छा बन जाए और इसमें बलड है वो स्टैलनेंट हो जाए तो उस एक तो टेस्टिस के अंदर से कच्रा रहा नहीं पाता टेस्टिस का temperature बढ़ जाता है टेस्टिस जो है एक बहुत ली temperature sensitive organ है ये भगवान ने body के बार इसलिए बनाया थे कि इनका temperature body से 2 या 3 डिगरी कम रहे अगर varicocele हो तो इनका temperature जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है गोलियों में लटकन रहती है गोलिया हमेशे लटकी रहती है तो varicocele से कि दिक्रत हो सकती है जैसे पहला टेस्टेस छोटा होना सेकेंड टेस्टेस में sperm production कम होना तीसरा erectile dysfunction प्रेदा होना चौता टेस्टेसरोन लेवल्स गिरना इस्टोजन लेवल्स बढ़ना आपके टेस्टेस में हमेशा discomfort या पेर रहना masturbation के बाद discomfort या पेर बढ़ना इन सब सिंटम से patient काफी परेशान रहते है तो अगर इन में से आपको कोई भी तीन सिंटम है कि टेस्टेस छोटे हो गए है टेस्टेसरोन लेवल्स ड्राप कर रहा है erectile dysfunction डेवलप कर रहा है veins का गुच्छे cosmetically गंदे लगते है हमेशा टेस्टेस में पेन है या आपके sperm count पे फिट आ गया है तो इन स्थितियों में vericoceal का repair कराना जुरूरी है अब vericoceal को repair कप करें उसमें दो चीज़े important है पहला important है कि vericoceal का grade कितना है second important है कि vericoceal क्या कर damage कर चुका है अगर vericoceal का grade कम है और damage नहीं हुआ है तो हम symptomatically manage कर सकते है vericoceal को ठीक करने की कोई भी दवाई नहीं है किसी भी पदिती में vericoceal को ठीक करने की कोई भी दवाई नहीं है vericoceal के symptom कंट्रोल करना damage को कंट्रोल करना और vericoceal का grade ना बढ़े उसके लिए definite दवाईया है तो अगर सबोर vericoceal का grade 1 या 2 है और vericoceal के कोई भी symptom नहीं है कोई भी दिक्कत नहीं है तो उस तिती में vericoceal और ना बढ़े उसके लिए adequate precaution दखे लंबोर्ट बांदे, बरफ की सिखाई करे heavy work को avoid करे और कुछ दवाईयों से कोशी किया सकती है अगर vericoceal किसी भी grade का है पर vericoceal के symptom बनने शुरू हो गया है मरीज को दिक्कत आनी स्टार्ट हो गई sperm count कराब हो गया है तो उन cases में vericoceal की surgery हो जाती है ज़रूरी अब vericoceal के treatment करने के दो main main तरीकी है जिसमें बहुत आरा controversy है laparoscopic और open surgery बखवास है laparoscopic और open surgery के अंदर कोई भी किताब, कोई भी book, कोई भी world body कोई भी textbook नहीं बोलते कराने के लिए ओगी यह failure techniques है main जो competition है वो दो techniques में है embolization या microsurgery मेरे बहुत सारे videos है आप देखेंगे links में कि microsurgery embolization से better क्यों है पर मोटे मोटे तोर पे microsurgery embolization से 1000 गोना better है इसके कई reason है पहला, microsurgery के अंदर हम सीधा verico seal पे वार करते है और हम जहां पर नसोग उच्छा है उनी को बानते है second, microsurgery के अंदर बहुत लंबा मोटा चीरा नहीं लगता चोटे चीरे सर्जरी हो जाती है तीसरा, microsurgery के अंदर हम जो cremastric जो covering है उसको भी open करते हैं इसको CDVL भी बोलते है तो CDVL का advantage यह है कि जो cremastr खुल जाने की वज़े से vein सीधी हो जाती है और verico seal के recurrence rates कम हो जाते हैं चौथा, microsurgery में हम artery को बचा सकते हैं इस काराण से testis को damage नहीं होता पांचवा, जो microsurgery है microsurgery के अंदर हम lymphatics और nerves को बचा लेते हैं इस काराण से patient को बार में hydrosil या बार में pain develop नहीं होता तो और सबसे important microsurgery में recurrence, microsurgery में failure के rates बहुत कम है जितनी भी studies होगी आज तक world में हमेशा पाया गया है कि microsurgery में ही best result patient को मिलता है microsurgery versus embulation में एक और है कि embulation में patient को contrast और radiation दोनों exposure करना बढ़ता है जिस मरीज में already testis damaged है, उसके testis को radiation exposure से बचाना बहुत ज़रूरी है ताकि उसके sperm count further effect ना हो, तो अगर आपको verico seal है और आप impression गुजर रहे हैं तो मेरे verico seal के उपर कम से कम 10 वीडियो और है जो detail में discuss करते हैं कि verico seal क्या है और उसके सारे parameters को उन्हें जरूर देखिए, अगर आपको verico seal का सही लाज चाहिए तो आप verico seal की microsurgery choose किजिए मेरे center पे इंडिया के lowest rates पे verico seal microsurgery होती है इतने low rate पे German instruments से microsurgery पूरे इंडिया में किसी भी और center पे नहीं होती verico seal की हजारो success stories है grade 4 से grade 5 verico seals मारे ठीक होते है जिन patients के verico seal के कारण zero sperm count थे उनके sperm counts आ गया है जिन patients के verico seal के कारण IVF फिलर हो रहते हैं तो उनके IVF successful हो गए तो verico seal को diagnose कीजिए अच्छे डॉक्टर से treatment कराईए यह आपके लिए best solution है मुझसे contact करने के लिए दिये गए email पे नीचे comment section में facebook पे कर सकते है वीडियो को जुरूर लाइक कीजिए दोस्तों से share कीजिए और भूलिए मैं चैनल को जुरू सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके लिए में बहतर वीडियो और बहतर इंफोमेशन लाता जा सकू थांक यू सो मच नमस्ते टेक कर